कριि कि पहली बाथ हम जिग्यासा को लेकर आएँ अपने अंदर हमाया देखिये नूटन से सीखिया ना चिकेता उसके मंदर जिग्यासा हुई दूसरी चीज अनुशाषन अनुशाषन हमें चीति सीखना है प्रकृति रिष्टे सीखना है हम अनुशाषित हो तिसने जी धहरेवान हम धहरेवान नहीं है हम जब अंदर भारिस लेकरा है और आपके अदर दुसरों व्यक्ति का कपड़ों से असका आखलाम करते हैं शंकर्जी को देखिए शंकर्जी बिंद्वाद अपने अब आखलाम उसके चैनित्र से किया तह smys we ढ झो तो हम लोग डर्ऊ सारी कमी हैं हम धहरेबान बने हम अपने इन दरकों और निकाले हो हगाने की हमारे शाष्ट्रों में कहा दो है अहम ब्रहमस्त में लेक पाता आप लोगों से कहना चाहता हूं कि आप लोग पर हाँ पढ़ो लाई करने को को और आपकर्थी होती है लेकिन दूसरों को खिला कर खाना यह हमारी संस्क्रति होती है हुआ को चाहँ है भाउ साड़ी चीजें हैं बहुत सारी बाका वास्ता है। अब में एक बात कहने हैं चाहता हूं यह आपगेती आपके कोई भी बी कार पुराणी हो हुआ तरह कि अर्फी or करा में यह वह जो पुराणी है तौर पुराणीर केवल घ्रेवल बदब रहे तुर्द रए तक्राई तुछ नहीं को चलिक है कुछ और तुस्छ अज़्या हा जुवा का अगर हम उल्टा करते हैं तो वाईयू होता है वाईयू आपना वाईयू हो कि गर सोते रहे है यूही सविरा हो नहीं सकता नहीं पर केसी ने लिखा कि गर सोते रहे है यूही सविरा हो नहीं सकता सफलताओं का जीवन में पतिरा हो नहीं सकता औरे पुछ कर दिखाना है तो मन में ठाना आगे बढ़ बता फिर कौन सा काम है जो तेरा हो नहीं था कि पॉजिटिव सही सोचो सही सोचोंगे सही होगा और नहीं सोचोंगे नहीं होगा कि कहीं पर डॉक्टर महाश्योता चत्रवेजी जी ने लिखा कि बुराई कुछ भड़ा करती नहीं है अच्छाई कभी मरती नहीं है बुराई कुछ भड़ा करती नहीं है अच्छाई कभी मरती नहीं है बनोजधार से अमिराम कुंभी चुट्टान से कभी जलती है कि क्या कारिकम है आज यहां साहुराम महाब जयाल ernyug искもう यहां पर हम युवाओं से संबाद करने आए ** यहां पर हम बात करने आए हैं कि मैं देख रहा हूं कि बच्चों को इंदर जिग्यासा की कमी है बच्चे लोग संबाद नहीं करना चाहते पुर्श नहीं पूछना चाहते अनुशाशन नहीं है हमें देखे बच्च अगर हम युवा का उड़ता करते हैं तो वायू हो जाता लौट गारा ए और बच्चों के इंदर में देख रहा हूं बहू साथा है बहुत साथी पृतिवाएं आज युवाओं की बात करने हम आपर पस्तित हुए हैं और बच्चों के भी शहां पर आकर मुझे बहुत अच्छा रग रहा है और मैंने कहीं पर लिखा कि कभी न हिले वो बुन्याद चाहिए कभी न हिले वो बुन्याद चाहिए वतन हमेशा ही आवाज चाहिए और एक बच्चों के लिए मैसेज में देना चाहता हूं मने भी बच्चों से कहा भी था कि पड़ो पड़ो लडाई करने को और लडो लडो समाज बदलने को मैं अगर निये रुची सिंगल जी का गीता गरवाल ची का बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं कि जिन्हों नों मुझे यहां पर बुलाया और बच्चों के लिए जहां पर संबाद का मौका दिया उसके लिए उनका बहुत बहुत आवाद है